Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है कि आपका LIFESTYLE जो है आफ्टर मैरिज वो किस तरीके का होगा। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से भी चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने ये इमेज चूज की है या फिर आपका बर्थडे मंथ जो है वो इनमें से आता है, तो चलिए देखते हैं आपकी LIFESTYLE जो है आफ्टर मैरिज वो किस तरीके की होगी। तो पहला कार्ड आ रहा है हमारे पास किंग ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून, नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास five of pentacles in reverse, next आ रहा है सिक्स ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स, नेक्स्ट है हमारे पास एस ऑफ कप्स और लास्ट है हमारे पास सन। उम्मीद है आपको सभी कार्ड्स अच्छे से दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर जो मैं एनर्जी महसूस कर पा रही हूँ, जो आपकी प्रेजेंट सिचुएशन है, चाहे उसमें फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हो, किसी भी तरीके का हो सकता है, फाइनेंशियली आपकी स्थिति अच्छी नहीं है, उन सब चीज़ों से जो है आपको निजात मिलेगी। आपकी जो है love लाइफ जो है वो काफ़ी हद तक बोरिंग है या ऑलरेडी आप बहुत लंबे समय से सिंगल रहे हैं, आपकी लाइफ में कोई भी चेंजेस नहीं आए हैं, आप अपने आप को काफ़ी हद तक स्टक महसूस कर रहे हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी जो है आपकी है इस समय प्रेजेंट सिचुएशन पे। तो उन सब चीज़ों में जो है चेंजेस आएंगे आपकी ज़िंदगी में। कह सकते हैं कि एक बहार आएगी शादी के साथ, ठीक है। अब वो जब भी होगी, क्योंकि यहाँ पर जो है मुझे एक पर्टिकुलर एनर्जी नहीं मिल पा रही है कि ये चार महीने में होगा, छः महीने में होगा, ऐसा नहीं है। लेकिन ये जब भी होगा तो आपकी ज़िंदगी जो प्रेजेंट सिचुएशन पे है उससे जो है काफ़ी हद तक बेहतर होगी, सुकून भरी होगी, उसमें प्यार भी होगा, धन भी होगा और जितनी भी आपकी ज़रूरतें हैं या इच्छाएं हैं वो सब जो है आपके ड्रीम्स फुलफिल होंगे। ये एक ओवरऑल एनर्जी मैंने आपको बताई है। तो यहाँ पर पहला कार्ड आ रहा है किंग ऑफ वॉन्ड्स है। किंग ऑफ वॉन्ड्स जो है आपके पर्सन, चाहे वो मेल हो चाहे आप फीमेल हो, आपके जो ऑपोजिट जेंडर है या आपके जो पार्टनर है वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव होंगे, दिखने में सेक्सी कह सकते हैं या फिर ये भी कह सकते हैं कि प्रैक्टिकल अप्रोच वाले व्यक्ति होंगे। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ हवा में बातें करते हैं कि मैं जो हूँ एक्स वाई जेड जो है अमाउंट कमा लूँगा या मैं इतना बिजनेस इस्टेब्लिश कर लूँगा, लेकिन उसके लिए वो प्रयास ना करें।
ऐसा उनका नेचर नहीं है। वो जो है इस तरीके के व्यक्ति हैं कि वो अपने काम को बहुत ज़्यादा संजीदा से तरीके से लेते हैं, सीरियसली जो है वो अपने काम को लेते होंगे और उसका जो गोल ओरिएंटेशन है या कह सकते हैं उस गोल को अचीव करने के लिए वो बहुत कुछ कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का आपका पर्सन का नेचर होगा। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी, थोड़े से फायरी टेम्परामेंट के होंगे, उन्हें थोड़ा सा गुस्सा जल्दी आता होगा, वो आप पे नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई उनके साथ बदतमीजी करता है या फिर जो है उनको दबाने की कोशिश करता है तो जो है उनका एक तरीके से रौद्र रूप भी दिख जाएगा। आपकी तरफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है एक जेंटल नेचर होगा, क्योंकि मैं जो हूँ यहाँ पर एक सिक्स ऑफ कप्स वाली एनर्जी को देख रही हूँ कि एक चाहे वो एडल्ट हो, क्योंकि शादी हो रही है तो वो एक एडल्ट ही होंगी, लेकिन उनके मन में आपके लिए एक इनोसेंट वाला love है। आपको थोड़ा-थोड़ा कभी-कभी नॉटी मोमेंट्स करना, आपके साथ आपको छेड़ना वो बहुत ज़्यादा पसंद करते होंगे, लेकिन उनका एक ऐसा नेचर होगा। वो बाहर में एक्सटीरियर में बहुत ज़्यादा सख्त दिखते होंगे, बोलना कम पसंद करते होंगे, लेकिन आपसे वो चिट-चैट भी अच्छी करेंगे, बोल बोलेंगे भी सब कुछ, अपनी मन की बातें भी बोलेंगे और सब कुछ आपको बताएंगे, चाहे वो उनका बिजनेस हो, चाहे वो उनकी सर्विस हो। जो भी उनके मन में आता है या जो भी वो सराउंडिंग में देखते हैं तो आपसे वो डिस्कस जरूर करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्च्यून आ रहा है, तो व्हील ऑफ फॉर्च्यून जो है, जैसे मैंने पहले भी कहा है कि आपकी ओवरऑल एनर्जी जो है वो इस प्रेजेंट सिचुएशन पे जो भी है उससे जो है काफ़ी हद तक चेंजेस आएंगे आपकी लाइफ में। यहाँ पर जो है मैं देख पा रही हूँ कि जिस तरीके से समय का पहिया जो है वो आगे बढ़ता जाता है, उस तरीके से हमारे सर्कमस्टांसेस भी अलग होते जाते हैं, उसी तरीके से हमारे प्लैनेट्स में भी चेंजेस आते हैं, तभी हम जो है अपनी ज़िंदगी में सक्सेस को अचीव कर पाते हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी, रैंडम मैसेज है कि ज़्यादातर लोग जो है वो ये सोचते हैं या चाहते हैं कि रातों रात जो है हम अमीर बन जाएं या सक्सेसफुल बन जाएं, लेकिन मैं उस चीज़ को कहना चाहूँगी कि समय के साथ ही जो है वो सक्सेस आती है। हमें धैर्य के साथ अपना काम करते रहना चाहिए और उसके आगे जो है जो भी हमारे लिए अननोन है या कह सकते हैं जिस चीज़ को हम देख नहीं पा रहे हैं कि हमारे पास सक्सेस आ भी रही है या नहीं आ रही है, लेकिन अपने ऊपर विश्वास करके आपको चलने की ज़रूरत है। यहाँ पर जो है किसी भी तरीके की कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं है। आपके पर्सन आपको सपोर्ट बहुत ज़्यादा करेंगे। अगर आप कोई बिजनेस स्टैब्लिश करना चाहते हैं या कोई काम करना चाहते हैं तो उसमें भी जो है आपकी मदद करेंगे। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे कहना चाहूँगी, हो सकता है, ज़रूरी नहीं है सभी के लिए रेजोनेट करे, लेकिन आपकी फैमिली में जो है कभी किसी ने आपको सपोर्ट नहीं किया होगा, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, उनके मन में कहीं ना कहीं कई बारी हमें इस तरीके के लोग मिलते हैं, ज़रूरी नहीं है लेकिन उनके मन में ऐसा होता है कि वो थोड़ा निग्लेक्ट कर देते हो या फिर आपके पास एक ओवरऑल सक्सेस आ जाए उसके बाद जो है आपको एडमायर करें, लेकिन आपके पर्सन जो है वो इससे बिल्कुल उलट होंगे, आपको वो सपोर्ट करेंगे bit by bit, step by step आगे बढ़ने में। तो ये जो है आपके लिए एक बहुत ज़्यादा अच्छा एक कह सकते हैं अपॉर्चुनिटी भी होगी और इस तरीके के व्यक्ति के साथ, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, आपका एक सपोर्ट सिस्टम बनना ये बहुत ज़रूरी होता है मैरिज को एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट में चेंज करने के लिए। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, तो ये जो है विक्ट्री को, सक्सेस को, ट्रायम्फ को दिखाता है। इसमें थोड़ा समय लग सकता है यहाँ तक पहुँचने में कि ये आपकी ओवरऑल सक्सेस होगी। मैरिज के बाद आपके पर्सन तो जो है वो वेल सेटल्ड हैं ही, ऐसा नहीं है कि उनके पास पैसे की कमी है या फिर जो है जो भी जीने के लिए ज़रूरियत वाली चीज़ें होती है, ज़रूरत है, वो सब जो है वो कंप्लीट होंगी। लेकिन आपकी भी वो ओवरऑल सक्सेस को देखना चाहेंगे तो उसमें जो है वो सपोर्ट सिस्टम का काम करेंगे। तो यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है, यहाँ पर ट्रायम्फ है। सबसे ज़्यादा मैं एक एग्जांपल के तौर पे समझाऊँगी कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो उसमें जो है आपका प्रोत्साहन जो है, एप्रिसिएशन जो है, वो सबसे ज़्यादा आपके पर्सन ही आपको देंगे, अगर आप वो मेल हैं या फीमेल हैं तो ठीक है। कुछ इस तरीके का होगा कि आपने मान लीजिए अ, कोई छोटा बिजनेस ही स्टार्ट किया है, ठीक है, जो भी आपकी हॉबी रही हो, चाहे वो पोट्री की हॉबी रही हो, पेंटिंग की हॉबी रही हो, तो आपकी जो फर्स्ट पेंटिंग है या सेकंड पेंटिंग है उसको जो है आपको एनकरेज करेंगे कि तुम और अच्छा कर सकती हो, तुम और अच्छा कर सकते हो, तो आपको वो सपोर्ट सिस्टम मिलेगा इस तरीके से। यहाँ पर जो हूँ मैं नेक्स्ट देख पा रही हूँ फाइव ऑफ पेंटिकल्स आया है रिवर्स में। मैं यहाँ पे दो कंडीशन देना चाहूंगी। यहाँ पर जो है हो सकता है, जैसे मैंने पहले भी कहा है कि आपकी फैमिली में किसी ना किसी ने जो है आपको सपोर्ट नहीं दिया है। मैं ये नहीं कह सकती कि पूरी फैमिली ने ऐसा सपोर्ट नहीं दिया है, ऐसा नहीं होगा, लेकिन कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर है जो आपको सपोर्ट नहीं देना चाहता है या फिर उनका नेचर इस तरीके का है कि वो थोड़े कोल्ड व्यक्ति हों, ठीक है। कई बारी जो है कुछ ऐसे लोग भी होते हैं कि वो हर समय सपोर्ट आपको नहीं करना चाहते हैं, या फिर दूसरी सिचुएशन हो सकती है कि आपने फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स बहुत ज़्यादा देखे हों, फाइनेंशियल जो कंडीशन हो वो उतनी ज़्यादा वेल टू डू ना हो, जिसकी वजह से आपको हो सकता है कि आपने पास्ट में अपने ड्रीम्स पर कहीं ना कहीं एक तरीके से रोक लगा दी हो, या फिर ये भी हो सकता है कि आपने उस चीज़ को काम करने की कोशिश ही ना की हो क्योंकि आपके पास प्रॉपर रिसोर्सेस नहीं है। तो वो जो सपना है वो जो है आपके पर्सन के थ्रू वो जो है अचीव होगा आपका। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ कप्स आ रहा है, तो सिक्स ऑफ कप्स जो है वो काफी हद तक एक पास्ट मेमोरी को दिखाता है, या फिर ये कह सकते हैं कि एक इनोसेंट वाला love है। यहाँ पर जो है इनोसेंस है प्यार में। कई लोग जो हैं वो हर एक की जो परिभाषा है प्यार की वो अलग-अलग होती है। कुछ लोग इसको Passion से रिलेटेड समझते हैं, कुछ लोग जो है इमोशन समझते हैं। ऐसा नहीं है क्योंकि यहाँ पर वॉन्ड्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा है। वॉन्ड्स जो है वो एरीज एनर्जी, लियो एनर्जी या सैजिटेरियस एनर्जी है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उसके साथ जो है उनकी कॉम्प्लीमेंट्री जो आपके इमोशंस नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कप्स एनर्जी भी है। तो कप्स एनर्जी भी जो है उनकी एक इमोशनल साइड को प्लस जो पैशनेट साइड है आपके लिए, उन दोनों को एक अच्छा बैलेंस दिखाती है। और ज़िंदगी में बैलेंस होने का बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर ज़रूरत से ज़्यादा Passion होगा तो वो आपकी health के लिए अच्छा नहीं है, और अगर ज़रूरत से ज़्यादा इमोशंस होगा तो भी वो आपकी health के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि आप प्रैक्टिकल सोल्यूशन नहीं ढूंढ पाएंगे अपनी ज़िंदगी में। दोनों चीज़ों का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है और आपके पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड होंगे, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी, यहाँ पर रैंडम मैसेज आया है कि आपके मन में जो भी आपकी कमियां होंगी, हम सभी में कोई ना कोई कमी होती है और हम अपनी कमियों को भी अच्छी तरीके से जानते हैं। उस चीज़ को जो है वो काफ़ी हद तक एक एडवाइस के रूप में आपको देना पसंद करेंगी कि आपको वो एडवाइस भी देंगे कि आपको ये करने की ज़रूरत है और आप इस तरीके से सक्सेस को या अचीव कर सकते हैं। तो हो सकता है जैसे आप ओवर थिंकर हो या वरी बहुत ज़्यादा करते हो कि पता नहीं क्या होगा मेरा, मैं कर रहा हूँ काम हो पाएगा नहीं हो पाएगा, सक्सेसफुल हो पाऊंगा, दो पैसे कमा पाऊंगा नहीं कमा पाऊंगा, कुछ इस तरीके से। तो वो जो है आपके लिए एक बहुत बड़ा सपोर्ट सिस्टम का काम करेंगे। इस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पर महसूस हो रही है। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कप्स आ रहा है। नाइट ऑफ कप्स जो है आपके पर्सन बहुत ज़्यादा रोमांटिक होंगे, आपको वो love ऑफर करना चाहेंगे, छोटी-छोटी चीज़ों को जो कह सकते हैं कि रिलेशनशिप को स्पाइस अप करने के लिए ज़रूरत होती है। कभी-कभी जब भी उनको टाइम मिलेगा और आपको टाइम मिलेगा तो वो आपके साथ मूवी देखने जाएं, रेस्टोरेंट में जाएं, और अगर टाइम नहीं भी मिल पा रहा है तो घर में ही जो है वो एक टीवी पर ही जो है वो मूवी थिएटर की तरीके से आपको वो फील दे देंगे कि आपको पॉपकॉर्न बना लिए हैं, कुछ जो भी आपको खाने पीने का शौक है, और वही सब जो है आपने एक नॉर्मल अपने घर में ही वो एटमॉस्फेयर क्रिएट कर लिया और आपके साथ जो है थोड़ी सी नॉटी मोमेंट्स वो करें। तो कि मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि उनके मन में जो है वो आपको अपनी तरफ से ही बहुत ज़्यादा बहुत कुछ देना चाहते हैं, कि आपका नेचर ऐसा होगा कि आप डिमांड नहीं करते होंगे कि मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, तो वो अपनी तरफ से चाहते हैं कि आपको ये सब दे पाएँ। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी भी महसूस कर रही हूँ। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी, आपके साथ वो ट्रैकिंग पे जाना, माउंटेनियस रीजन में घूमना या कह सकते हैं रिवर साइड पे थोड़ी देर जो है बातचीत करना ही उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद होगा, क्योंकि मैं यहाँ पे बहुत सारी फिशेस भी देख रही हूँ और ईगल पर्सपेक्टिव भी देख रही हूँ। तो उनका दिमाग जो है वो दोनों तरीके से काम करता है कि एक प्रॉस्पेरिटी को कैसे अट्रैक्ट करना है, सिर्फ फाइनेंशियल प्रॉस्पेरिटी नहीं, इमोशनल प्रॉस्पेरिटी। तो उसके लिए काइंड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कंपैशन होना, प्यार भरा एक तरीके से जो अच्छी तरीके से रोमांटिक बिहेवियर करना अपने पार्टनर के साथ, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, क्योंकि जेंडर जो है वो उससे रिलेशन में नहीं आता। अगर फीमेल भी है वो आपसे सही तरीके से बात ही नहीं करेंगी तो आपका लव रिलेशनशिप कैसे आगे बढ़ेगा। तो कुछ इस तरीके की जो है एनर्जी मैं देख रही हूँ। यहाँ पर जो है एक पर्सपेक्टिव भी है, एक ब्रॉड पर्सपेक्टिव भी है कि ज़िंदगी को कैसे जीना है, लेकिन उसमें जो है वो खट्टी मीठी यादों को जोड़कर आगे बढ़ना आपके साथ पसंद करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स आया है। एस ऑफ कप्स जो है वो एक अनकंडीशनल love को दिखाता है। काफी हद तक ये डिवाइन यूनियन होगी। जब भी आ, क्योंकि सिक्स ऑफ वॉन्ड्स के ठीक नीचे आया है, जब भी वो आपके साथ जो है फिजिकल यूनियन में आना चाहते होंगे तो वो आपको इस तरीके से महसूस करवाएंगे कि आप उनके लिए कितने सिग्निफिकेंट हैं या स्पेशल हैं। आपको ऐसा लगता होगा कि मैं, मेरे में ऐसी क्या खूबी है कि ये व्यक्ति जो है मुझे वो इस इस कदर जो है वो प्रेम भाव करता है या मेरी केयर करता है। मैं केयर के पर्सपेक्टिव से बताना चाहूँगी, लेकिन आपको ये लगने लगेगा कि वो जो है बहुत ज़्यादा आपसे प्रेम भाव करते हैं और उनको कभी भी आपको हर्ट नहीं करना है। तो कुछ इस तरीके के आपकी एनर्जी मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। नेक्स्ट आ रहा है सन का कार्ड आया है। सन जो है प्योरिटी को, इनोसेंस को और लियो एनर्जी भी दिखाता है। हो सकता है सन मून और राइजिंग जो है वो लियो एनर्जी का हो, क्योंकि यहाँ पर ओवरऑल जो है Aries energy, Leo energy, Sagittarius energy बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट आ रही है और पाइसेस एनर्जी, कैंसर और स्कॉर्पियो एनर्जी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है। तो यहाँ पर जो है इक्वल बैलेंस है कि Passion भी है प्रॉपरली और कप्स वाली एनर्जी भी है, इमोशंस भी है। तो आपका जो लव रिलेशनशिप होगा फैमिली में जिसके साथ भी आपकी शादी होगी तो ये पॉजिटिव आउटकम है। यहाँ पर जो है अगर आप बच्चे करना चाहेंगे तो आपको जो है पॉजिटिव आउटकम मिलेगा और जल्द ही मिलेगा। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी कि आप अपनी ग्रोथ जो है वो समय के अनुसार करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप इस समय 28, 29 इस तरीके की एज में हैं, एक एवरेज एज ले रही हूँ मैं, शादी की एज है, ठीक है, तो उस समय जो है आपका जो भी क्राइटेरिया रहा हो, फाइनेंशियल स्टेटस रहा हो, उसके आने वाले 10 सालों में जो है आप बहुत कुछ अचीव करेंगे। बेशक आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अगर मैं आपको ये कह देती हूँ कि नहीं आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है और आपको सब कुछ मिल जाएगा, ऐसा नहीं होता है ज़िंदगी में कभी भी। आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, लगे रहने की ज़रूरत है, लेकिन आपका अपने आप रास्ता खुलता चला जाएगा और आप वो सब wealth जो आपको पहले ना मिली हो या फिर जिस चीज़ को आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, चाहे वो अच्छे कपड़े हों, चाहे वो ज्वेलरी हो, wealth वाइज हो या फिर इमोशनल love भी हो, उन सभी चीज़ों को आप मैनिफेस्ट कर पाएंगे। चलिए देखते हैं आपके पर्सन की तरफ से कुछ love मैसेजेस।
तो दोनों ही कार्ड्स में जो है मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि एक सोल कनेक्शन है और जो मैस्कुलिन है, डिवाइन मैस्कुलिन जो है वो फेमिनिन को काफ़ी हद तक अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहते हैं, फिजिकली भी इमोशनली भी। तो आपको ऐसा लगेगा कि वो आपको कभी भी ऐसा फील ही नहीं होने देंगे कि आप उनके लिए जो है किसी न किसी तरीके का, या कह सकते हैं कि उन, उनको आप में इंटरेस्ट नहीं है। वो हमेशा ये शो करेंगे कि आप उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए देखते हैं लव मैसेजेस क्या कहते हैं। तो यहाँ पर जो है पहला कार्ड आया है twin flames, your passion ignites, और नेक्स्ट आया है playfulness, laughter is the best therapy, have some fun together and remember love is the greatest healer. तो यहाँ पर हीलर का कार्ड भी आया है, हीलर जो है शब्द आया है, तो वही चीज़ है कि जो आपकी पास्ट एनर्जी है उसको वो जो है प्रॉपरली हील करेंगे। आपको हंसाना, गुदगुदाना, कॉमेडी करना, आपके साथ उन सब चीज़ों को करना जो कि आप डिजर्व करते हैं, वो सब आपके साथ होगा। तो चलिए देखते हैं कुछ रैंडम मैसेजेस आपके पर्सन की तरफ से। पहला आ रहा है I wish you were mine, तो वो जो है वो ये कहना चाहते हैं कि आप उनकी हो जाएं। नेक्स्ट आ रहा है आई फील वेरी इनसिक्योर, तो ऐसा हो सकता है उनको जो है इनसिक्योरिटी महसूस हो रही हो इस प्रेजेंट सिचुएशन पे कि आपको जो है वो किस तरीके से अपनी ज़िंदगी में लेकर आए। नेक्स्ट देख लेते हैं। I am ready to go big up, rise up and step into my power, तो आपके पर्सन जो है वो आपको अपनी ज़िंदगी में लेकर आना चाहते हैं। नेक्स्ट आता है रेज योर एनर्जी, तो वो कहना चाह रहे हैं कि आप भी जो है उनके साथ कदम से कदम आगे बढ़ाएं। नेक्स्ट देख लेते हैं। योर विश इज ग्रांटेड, तो काफी हद तक जो है आपकी जो विश है, यूनिवर्स आपको ये कहना चाहता है कि जो भी आपकी विश है वो जो है आपकी फुलफिल होगी, चाहे वो लव रिलेशनशिप में हो, चाहे वो जो है फाइनेंशियल कंडीशन में हो। नेक्स्ट आ रहा है फ्रेंडशिप इज कमिंग, तो आपका जो ये प्लेफुलनेस वाली या फ्रेंडशिप वाली जो एनर्जी है वो होगी। नेक्स्ट आ रहा है I see grace and possibility in all of life challenges, तो आपका जो पर्सपेक्टिव है लाइफ के चैलेंजेस की तरफ वो जो है एक अलग ही तरीके का पर्सपेक्टिव जो है वो आपके पर्सन लेकर आएंगे। चबी गर्ल, तो ऐसा हो सकता है आप चबी हो या फिर जो है उनकी, उनको आपकी चबीनेस जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद हो। नेक्स्ट देख लेते हैं। No act of kindness no matter how small is ever wasted, तो वो ये कहना चाहता है, यूनिवर्स भी आपसे ये कहना चाहता है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने कभी किसी की ज़-, ज़िंदगी में मदद की हो और आपको ऐसा लग रहा है कि मदद करने का कोई फ़ायदा नहीं होता, तो ऐसा नहीं है, आपको जो है अपना फल जब मिलना है तभी मिलेगा। नेक्स्ट आ रहा है my heart is overflowing with joy, तो आपके पर्सन जो है वो ये कहना चाहते हैं कि वो काफ़ी हद तक जॉय को इंजॉयमेंट लेना चाहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं।
I am grateful for all that I have in my life. तो वो जो है इस प्रेजेंट सिचुएशन पे बहुत ग्रेटफुल हैं और आपको जो है अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। We are strongly connected in five D. तो आपके पर्सन जो है स्पिरिचुअल व्यक्ति होंगे, उनको ऐसा लगता होगा कि आप दोनों जो है कहीं ना कहीं एक एस्ट्रल प्लेन पर जो है कनेक्टेड हैं। तो चलिए देखते हैं आपके पर्सन से रिलेटेड <clears throat> कि वो अपना love किस तरीके से जो है, किस सॉन्ग से या किस लिरिक्स से जो है आपकी तरफ एक्सप्रेस करेंगे। तो पहला आ रहा है truly madly deeply savage garden का, तो आप इसके लिरिक्स देख सकते हैं। नेक्स्ट आ रहा है तुमसे ही मोहित चौहान का। नेक्स्ट सॉन्ग देख लेते हैं, ए काश के हम कभी हाँ कभी ना मूवी का। तो आपके पर्सन जो हैं वो आपकी तरफ इस तरीके से अपना love को एक्सप्रेस करेंगे। तो चलिए देखते हैं कुछ और love मूवी जो कि आपके पर्सन जो है वो उस तरीके से बिहेव करना चाहें आपके साथ या आपके साथ एंजॉय करें। तो पहला आ रहा है द प्रिंसेस ब्राइड, ये एक इंग्लिश मूवी है। P S I love you, वो आपसे ये कहना चाहते हैं, आप मूवी देख भी सकते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है 365 डेज। तो काफ़ी हद तक जो है आपके लिए वो थोड़े पॉजेसिव होंगे, काफ़ी हद तक प्रोटेक्टिव होंगे, इस तरीके की एनर्जी मैं महसूस कर पा रही हूँ। नेक्स्ट आ रहा है हम जो है पाइल नंबर वन की एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स देख लेते हैं, कुछ सिग्निफिकेंट डिटेल हमें मिल जाए। तो पहले मैं चार्म्स को सेट कर लेती हूँ। तो यहाँ पर पहला चार्म आया, एक हार्ट आया है, तो आपकी तरफ जो है वो love ऑफ कप जो है वो देना चाहेंगे, आपको अपना हार्ट का ही एक पार्ट मानते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है थर्ड आई चक्रा आया है। थर्ड आई चक्रा जो है आपकी इंट्यूशन को और ज़्यादा एनहांस कर देगा। काफ़ी हद तक जो है आप अपने आप पे बिलीव करने लग जाएंगे और उन पर भी जो है अपनी किस्मत पर बिलीव करने लग जाएंगे, क्योंकि आपकी डेस्टिनी जो है वो इसी तरीके की है कि आपकी ज़िंदगी में जो है जो भी आपको पहले नहीं मिला है वो सब कुछ जो है आप पाएंगे, सक्सेस पाएंगे, love पाएंगे और जितनी भी चीज़ें आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं वो सब कुछ आपको मिलेगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक राइनो आया है। राइनो जो है वो डिटर्मिनेशन को दिखाता है। राइनो जो है वो काफ़ी हद तक एक तरीके से लॉयल व्यक्ति हैं और वो डिटर्मिनेशन बहुत ज़्यादा होता है उनकी रिलेशनशिप में। आपका रिलेशनशिप जो है वो डिटर्मिन्ड होगा वर्क के थ्रू भी और जो है फैमिली लाइफ के थ्रू भी। नेक्स्ट आ रहा है फिश आया है। फिश प्रॉस्पेरिटी को दिखाता है, सक्सेस को दिखाता है, लक को दिखाता है, तो आप वो सब कुछ जो है अट्रैक्ट करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट आया है। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट जो ऐसा हो सकता है कि आप डॉक्टर हो या फिर जो है मेडिकल सप्लाईज का काम करते हो, आपका बिजनेस हो मेडिकल सप्लाईज का, ज़रूरी नहीं है।
और अगर जो है आपका ये सब चीज़ें रेजोनेट नहीं भी करती हैं तो आपको अगर किसी चीज़ को कट ऑफ करने की ज़रूरत है, कोई पास्ट में चीज़ें इस तरीके की ख़राब रही हों, चाहे वो फाइनेंशियल कंडीशन से ही ख़राब रही हों, तो आपको उसको कट ऑफ करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आ रहा है ट्रेन आई है, तो ट्रेन जो है या स्टीम इंजन जो है वो पेशेंस को दिखाता है कि जो माउंटेनियस रीजन है, पहाड़ वाला इलाका होता है, तो वहाँ पर जो है एक्सप्रेस वे नहीं चल सकती। आपको जो है उसी पेस पर, उसी धीमी गति से आगे बढ़ते जाना है और आप जो है उस माउंटेन के टॉप पर पहुंचेंगे ही पहुंचेंगे। नेक्स्ट आ रहा है एरीज का हेड आया है। ऐसा हो सकता है कि आपके पर्सन जो है थोड़े से ज़िद्दी हों अपने काम के प्रति। ये भी हो सकता है कि उनका सन मून और राइजिंग जो है या कस्प जो है वो एरीज एनर्जी का हो, तो कुछ स्टबर्ननेस है, थोड़े ज़िद्दी हो सकते हैं और आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव होंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक जो है की आई है जिसका हेड जो है वो आउल का है, तो काफ़ी हद तक विजडम है। ऐसा नहीं है कि आपके रिलेशनशिप में जो है इमेच्योरिटी है, ये एक बहुत ज़्यादा मैच्योर रिलेशनशिप होगा जिसमें जो है आप अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ भी करेंगे, सक्सेस भी पाएंगे, फाइनेंशियल सक्सेस भी पाएंगे और लव रिलेशनशिप में भी आपको सक्सेस मिलेगी। तो pile नंबर वन ये थी आपकी रीडिंग। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने ये इमेज चूज़ की है या फिर आपका बर्थडे मंथ जो है वो इनमें से आता है, आपको इसकी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए देखते हैं आपकी LIFESTYLE जो है आफ्टर मैरिज किस तरीके की होगी। हमारे पास एट ऑफ सॉर्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है eight of pentacles, four of wands, ten of pentacles. बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। नेक्स्ट देख लेते हैं, strength, queen of wands, justice and last है हमारे पास एस ऑफ वॉन्ड्स। तो मैं यहाँ पर ओवरऑल एनर्जी जो है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव देख रही हूँ। यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे वो इमोशंस की हो, चाहे वो फिजिकल डिज़ायर्स की हो, चाहे वो जो है फाइनेंशियल कंडीशन की हो। लेकिन एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी, यहाँ पे एट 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 आया है, तो ट्रिपल एट जो है वो काफ़ी हद तक जो है आपके लिए एक एंजल की गाइडेंस आ रही है। अगर आप इसमें यकीन रखते हैं तो आप एंजल नंबर को ट्रिपल एट को जाकर देख सकते हैं कि आपके लिए किस तरीके का मैसेज आ रहा है, वो आपसे ज़रूर रेजोनेट करेगा। यहाँ पर जो है मैं पहला कार्ड देख पा रही हूँ कि आपका जो LIFESTYLE है उसमें जो है किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन थोड़ा डिसिप्लिन्ड ओवरऑल एनर्जी है यहाँ पर कि ऐसा नहीं है कि आप ज़िंदगी में जो भी अचीव करेंगे उसको जो है सिर्फ इनहेरिटेंस के बदौलत जो है वो अचीव करेंगे, ऐसा नहीं है। आपकी LIFESTYLE जो है काफ़ी हद तक डिसिप्लिन्ड हो जाएगी। आप एक बहुत बड़ा फैमिली बिजनेस जो है वो एक्वायर करेंगे और उसके लिए जो भी आपको मेहनत करनी पड़ेगी, चाहे वो 16 से 18 घंटे ही हो, लेकिन आप जो है वो करेंगे। यहाँ पर जो है ओवरऑल एनर्जी मुझे पेंटिकल्स की बहुत ज़्यादा आ रही है। यहाँ पर फाइनेंशियल कंडीशन जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है। इस तरीके का पैसा आपको मिलेगा मिलेगा इन द सेंस आप एक्वायर करेंगे अपनी ज़िंदगी में कि आपको किसी भी तरीके की कोई लग्जीरियस लाइफ जो है वो उसकी कमी नहीं होगी। तो यहाँ पर पहला कार्ड आ रहा है एट ऑफ सॉर्ड्स आ रहा है। एट ऑफ सॉर्ड्स जो है वो आपकी प्रेजेंट कंडीशन को दिखाता है। इस समय आपका माइंड जो है वो बहुत ज़्यादा पजल्ड है, थका हुआ है, बहुत ज़्यादा लिमिटिंग बिलीफ्स है, अपने बारे में बहुत ज़्यादा नेगेटिव थिंकिंग है कि ऐसा नहीं है कि आपके मन में जो है इस समय पॉजिटिव एनर्जी हो। आप इस समय अपने आप को थका हुआ महसूस कर रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी ज़िंदगी में जो है कोई पॉजिटिवनेस नहीं आएगी। इस तरीके का आपका इस समय इस समय प्रेजेंट सिचुएशन पे इस तरीके की थिंकिंग चल रही है। लेकिन ये जो आपने अपने मेंटल प्रिजन को खुद ही बना रखा है, ऐसा नहीं है कि आपके पास आ, कह सकते हैं टैलेंट नहीं है या रिसोर्सेस नहीं है, लेकिन आप उसकी जो एनर्जी है वो सही जगह पर एग्जीक्यूट नहीं कर रहे हैं, इस वजह से आपको ये दिक्कत महसूस हो रही है। नेक्स्ट आ रहा है एट ऑफ पेंटिकल्स आ रहा है। तो एट ऑफ पेंटिकल्स जैसे ही आपकी शादी होगी तो आपकी एनर्जी में जैसे ही आपके पर्सन के साथ आपका अटैचमेंट होगा, उसके बाद जो है आप उनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड होंगे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग नेचर के होंगे। वो अपना जो भी काम करते होंगे, चाहे वो बिजनेस हो चाहे वो सर्विस हो, उसमें बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग उनका नेचर होगा। ऐसा नहीं है कि वो मैजिकल तरीके से पैसा कमाना चाहते हों, ऐसा नहीं है। वो अपने काम को बहुत ज़्यादा डिटर्मिनेशन के साथ, बहुत ज़्यादा एक तरीके से मेहनत करना चाहते हैं और उस स्किल को पॉलिश करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर वो जो है सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही हैं तो उसमें भी जो है वो अपने आप से कम्पीट करते होंगे कि उन्होंने तीन महीने जो चीज़ पहले बनाई थी और उसमें जो है अब और क्या वो टेक्नोलॉजी के साथ जो है आगे इनोवेशन करे और उसको और ज़्यादा पॉलिश करे उस स्किल को, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से उनकी एनर्जी होगी। बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग नेचर के आपके पर्सन होंगे और आप भी जो है उनके साथ इस तरीके का इंस्पिरेशन लेंगे कि आप भी वो जो है हार्ड वर्किंग नेचर को एक्वायर कर लेंगे। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स है। तो जैसे ही आप मेहनत करने लगेंगे, जो कि आप प्रेजेंट सिचुएशन पे उतनी ज़्यादा मेहनत ना कर रहे हों, या फिर ये भी हो सकता है कि आपने मेहनत की है लेकिन आपको रिवॉर्ड अच्छे तरीके से नहीं मिला है, तो उस चीज़ का रिवॉर्ड जो है वो आपको जिस तरीके से कहते हैं कि कई बारी किसी और के ज़िंदगी में या कह सकते हैं कि भविष्य से या कह सकते हैं कि उसकी जो एनर्जी है उसकी वजह से भी जो है हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे पॉजिटिव आउटकम्स होने लग जाते हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी भी आप महसूस करेंगे कि आपको लगने लगेगा कि नहीं, मेरा पुराना समय जो है वो गया है, अब जो है वो एक पॉजिटिव आउटकम में आप आगे बढ़ पा रहे हैं। तो यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है, सेलिब्रेशन को दिखा रही है। जैसे ही आपकी शादी होगी उसके समय के थोड़े बाद ही जो है आपको अपनी ज़िंदगी में चेंजेस लगने लग जाएंगे, आपको अपनी एनर्जी में चेंजेस लगने लग जाएंगे कि आप एक का कह सकते हैं कि रीबर्थ हुआ है। ऐसा लगेगा आपको कि आप जो है अचीव करने के लिए बने हैं और आपको जो है उस चीज़ को मेहनत से और ज़्यादा एक्वायर करना है, पॉलिश करना है, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ पेंटिकल्स है। टेन ऑफ पेंटिकल्स जो है इस तरीके का एक तरीके से एनर्जी है या कह सकते हैं धन है कि आपको इस तरीके का बेशुमार धन मिलेगा, चाहे वो इनहेरिटेंस के थ्रू भी हो, चाहे वो जो है आप अपनी मेहनत से कमाएंगे। क्योंकि अगर इनहेरिटेंस को भी हम ख़त्म करने पर लग जाएं तो वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन अगर हम उस इनहेरिटेंस को और ज़्यादा बढ़ाते जाते हैं तो हम बिलेनियर भी बन सकते हैं, जो कि नामी गिरामी लोग जो हैं, जो बिजनेसमैन हैं, मैं नाम नहीं लूँगी, उस तरीके का धन है यहाँ पर। तो ऐसा नहीं है कि धन नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि इनहेरिटेंस अगर हम ख़त्म करना चाहें तो कुछ सालों में ख़त्म हो सकती है, लेकिन अगर हम उसको बढ़ाना चाहेंगे तो वो हमारे हाथ में है। नेक्स्ट आया स्ट्रेंथ का कार्ड आया है। इस वजह से जो है जो भी आपकी ज़िंदगी में अमूमन तीन से छः महीने जो आपकी शादी के होंगे शुरुआती, उसमें जो है आपकी ज़िंदगी में चेंजेस आएंगे, आपकी एनर्जी में चेंज आएगा। आप एट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी से स्ट्रेंथ में आ जाएंगे, आपके अंदर वो शक्ति जो है वो आ जाएगी अपने ऊपर विश्वास करने की। आप अपने आप पे ट्रस्ट करने लगेंगे कि जो भी आप कर रहे हैं वो आपको एक अच्छे फेज की तरफ लेके जाएगा और आप अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ कर सकते हैं। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी कि यहाँ पर जो है मुझे वुमेन की एनर्जी जो है वो थोड़ी स्ट्रिक्ट दिख रहे हैं, जबकि जो मैन है, जो मैस्कुलिन है, वो थोड़े से आ, कह सकते हैं कि सबमिसिव हो सकते हैं, कि वो थोड़े ज़्यादा केयरिंग होंगे। लेकिन यहाँ पर जो है हो सकता है कि आप जो फीमेल एनर्जी है, आप अपने आप पे हार्ड बहुत ज़्यादा रहते होंगे, कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होंगे, अपने ऊपर भी स्ट्रिक्ट होंगे, लोगों से स्ट्रिक्टनेस दिखाएं या ना दिखाएं, लेकिन अपने ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होंगे इस माइंड की वजह से। तो इसमें भी जो है थोड़े से चेंजेस आएंगे और आप जो भी काम परस्यू करना चाहेंगे उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। तो नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स है, तो आपकी एट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी जो है वो क्वीन ऑफ वॉन्ड्स में चेंज हो जाएगी। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स जो है वो एक सेक्सी अट्रैक्टिव वुमेन को दिखाता है, जो कि काफ़ी हद तक प्रैक्टिकल है, उसे बिजनेस करना आता है, ज़िंदगी में जीना आता है। ऐसा नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी में अचीव नहीं कर सकते हैं। उन्हें मालूम है किस तरीके से चीज़ों को अचीव करा जाता है, लेकिन उसके साथ जो है थोड़ा सा फायरी टेम्परामेंट भी होगा। तो ऐसा हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आपका थोड़ा सा गुस्सा तेज़ हो या फिर जो है आप किसी तरीके का एक तरीके का नॉनसेंस को टॉलरेट करने वाला बिहेवियर आपका नहीं होगा अगर आप एक फीमेल हैं और आप ये देख रही हैं। नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस का कार्ड आया है, तो आपके लिए जो जो है जस्टिस आ रहा है, जो भी आपने कर्म पहले किए होंगे, अच्छे कर्म किए होंगे, उन सभी का रिवॉर्ड जो है वो आपको मिलेगा। और किसी ने अगर आपके साथ बुरा किया है तो उसका भी जो है उनको कर्मा मिलेगा ही मिलेगा। ऐसा नहीं है, हो सकता है आपको ना भी पता चले कि उनको कर्मा मिला है या नहीं मिला है, लेकिन वो सब जो है वो एक तरीके से जो अपनी टाइमिंग के अनुसार जो है वो सब होगा। तो ऐसा नहीं है कि आपकी ज़िंदगी में जो है किसी तरीके का इम्बैलेंस रहे। आपकी love लाइफ भी जो है या स्पिरिचुअल लाइफ है, फिजिकल लाइफ है, उसमें जो है किसी भी तरीके का उतार चढ़ाव नहीं है। बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड व्यक्ति होंगे, मेच्योर व्यक्ति होंगे आपके और बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग नेचर के होंगे, डिटर्मिनेशन होगा। वो आपको सपोर्ट करेंगे, ऐसा नहीं है कि सपोर्ट नहीं करेंगे, लेकिन अपने काम को और आपके काम को वो अलग रखना पसंद करेंगे। उनको पसंद नहीं होगा कि वो जो है आपके काम में इंटरफेयर करें और आप जो है उनके काम में इंटरफेयर करें। कुछ इस तरीके की बैलेंस्ड एनर्जी भी आ रही है। एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगी कि अगर उनका ऑलरेडी एक फैमिली बिजनेस है, चाहे वो छोटा हो चाहे वो बड़ा हो, तो उनके मन में इस तरीके का ड्रीम होगा कि उस बिजनेस को जो है वो उस मुकाम पर पहुंचाएं जिसकी वजह से दुनिया में जो है उनका नाम हो। तो कुछ इस तरीके का भी उनका ड्रीम होगा और उसमें जो है आपको कुछ समय लग सकता है, लेकिन वो जो है पूरा ज़रूर होगा। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है। तो एस ऑफ वॉन्ड्स जो है आपके पर्सन की जो या आपकी जो है इंटीमेट लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, क्योंकि ये एक न्यू बिगनिंग को भी दिखाता है और Passion को भी दिखाता है। तो काफ़ी हद तक जो Passion है आप दोनों का वो जो है बहुत ज़्यादा एक आ, कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा इंटेंस होगा। जब भी आप love मेकिंग करेंगे तो वो जो है उसमें इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी। ऐसा नहीं होगा कि आपके पर्सन जो है सिर्फ और सिर्फ जो है फिजिकल डिज़ायर्स को कंप्लीट करना चाहते हैं, वो इमोशनल डिज़ायर्स को भी कंप्लीट करना चाहेंगे और बहुत लंबा समय जो है वो उसमें जो है जा, जाएगा। आपके पर्सन जो है वो आपके साथ इस तरीके की मूवमेंट में आना जो है फ्रीक्वेंटली पसंद करेंगे। तो आपका हो सकता है कि आप एक फैमिली बनाना चाहते हो जिसमें आपका एक पिक्चर हो कि आप ग्रैंड पेरेंट्स हैं, आप हैं, आपके हस्बैंड हैं या वाइफ हैं, ठीक है, आपके बच्चे हैं और पेट्स हैं। तो वो जो ड्रीम है वो आपका जो भी आपने अपने दिमाग में पिक्चर कर रखा है कि इस तरीके की कंप्लीट फैमिली होगी, तो वो सब चीज़ें जो है आपको मिलेंगी। नेक्स्ट देख लेते हैं आपकी पर्सन की तरफ से कुछ love मैसेजेस।
तो यहाँ पर जो है मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पर जो है जैसे मैंने पहले भी कहा था कि यहाँ पर मैस्कुलिन एनर्जी जो है वो थोड़ी सी सबमिसिव है। सबमिसिव को गलत मत लीजिएगा, लेकिन थोड़े से जो है वो ज़्यादा इमोशनल होंगे एज कंपेयर टू यू। आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होंगे लेकिन वो थोड़े इमोशनल होंगे, तो उनको कभी-कभी जो है एक तरीके से पैम्परिंग करनी पड़ती होगी या फिर जो है आप उनको सपोर्ट करते होंगे तो उन्हें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता होगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर जो है मैं दोनों ही angels को एक अच्छी पोजीशन में देख पा रही हूँ, एक अच्छे रिलेशनशिप के साथ, एक पॉजिटिव रिलेशनशिप के साथ मैं देख पा रही हूँ। चलिए देखते हैं love मैसेजेस क्या कहते हैं। तो पहला love मैसेज आया है, embrace through each other you find the missing piece. तो आप दोनों ही जो हैं अपने अपने जो मिसिंग पीस है उसको जो है फिट आउट कर लेंगे। तो ऐसा नहीं होगा कि आपको ऐसा लगेगा कि ये व्यक्ति मेरे में इंटरेस्टेड नहीं है या मैं उसमें इंटरेस्टेड नहीं हूँ, ऐसा नहीं कुछ होने वाला। आप दोनों की जो सिंक्रोनाइजेशन है, यूनियन होने के बाद जो है आप दोनों को सुकून मिल जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है हीलिंग आई है, imagine yourself and your beloved surrounded by light, feel your relationship being healed this very moment. तो काफ़ी हद तक जो है आपको ये रिलेशनशिप जो है वो हीलिंग में लेकर आएगा और इस रिलेशनशिप के बाद जो है आपकी सक्सेस जो है वो एकदम से बढ़ेगी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आपके पर्सन से रिलेटेड या फिर यूनिवर्स की तरफ से कोई रैंडम मैसेजेस आपकी लाइफ से रिलेटेड। पहला आया है हमारे पास message, choose love not fear. तो अगर आपको डर लग रहा है तो आपको love को चूज करने की जरूरत है। नेक्स्ट आ रहा है बिग हग, तो वो जो है आपको बिग हग देना चाहते हैं, यूनिवर्स भी जो है आपको सपोर्ट करना चाहता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, I think about you all the time. तो अगर आप अपने पर्सन को जानते हैं, अगर आप ऑलरेडी एक रिलेशनशिप में हैं, तो वो जो है आपके बारे में 24/7 जो है सोचते रहते होंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं, always treat you with respect. तो काफ़ी हद तक जो है उनके मन में इस तरीके की चीज़ें होंगी कि वो आपको हमेशा रिस्पेक्ट के साथ जो है वो देखना चाहते हैं और रिस्पेक्ट देना चाहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं मैसेज, बीइंग जेंटलमैन। तो काफ़ी हद तक उनका जेंटलमैन वाला जो है नेचर होगा। नेक्स्ट आ रहा है you receive new blessings and love. तो आपकी ज़िंदगी में ब्लेसिंग्स और love दोनों ही आ रहे हैं, बस समय भर को चेंज होने की ज़रूरत है। नेक्स्ट देख लेते हैं, I choose to learn through love. तो काफ़ी हद तक जो है आप love करना सीखेंगे, कुछ इस तरीके की एनर्जी आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है ब्रेसलेट नेकलेस, तो ऐसा हो सकता है वो आपको ब्रेसलेट या नेकलेस दें। नेक्स्ट आ रहा है क्लैरिफाई योर इंटेंशंस। तो आपके पर्सन जो है आपको कम्युनिकेट करना चाहेंगे कि उनके मन में जो है आपको आपके लिए किस तरीके की फीलिंग्स है। नेक्स्ट देख लेते हैं ब्रॉड शोल्डर्स, तो आपके पर्सन के जो है वो ब्रॉड शोल्डर्स होंगे।
नेक्स्ट देख लेते हैं, you are my light house. तो काफ़ी हद तक जो है आप उनके लिए एक बीकन की तरीके से काम करेंगे, आप उनको एक सही डायरेक्शन दे पाते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है प्लस साइज वुमेन। तो काफ़ी हद तक ऐसा हो सकता है कि अगर आप प्लस साइज वुमेन हैं तो आप में जो है वो एक फिजिकली जो है अट्रैक्शन महसूस करते हो। तो चलिए देखते हैं पाइल नंबर टू की एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स, कुछ सिग्निफिकेंट डिटेल्स हमें मिल जाएं। तो यहाँ पर पहले मैं चार्म्स को सेट कर लेती हूँ। यहाँ पर फिर से जो है एक स्टार फिश आई है, हीलिंग एनर्जी आई है, तो काफ़ी हद तक जो है आप हील होंगे इस रिलेशनशिप में। ठीक है, नेक्स्ट आ रहा है एक एंजल का फेदर आया है, तो आप प्रोटेक्टेड हैं, आपका रिलेशनशिप भी जो है प्रोटेक्टेड है, तो ये एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट होगा। नेक्स्ट आ रहा है एक एंकर आया है, तो इस रिश्ते में जो है वो बहुत ज़्यादा मजबूती होगी। ऐसा नहीं है कि किसी की वजह से जो है आपकी ज़िंदगी में कोई आ, मुश्किल आए। ठीक है, नेक्स्ट आ रहा है या कोई इन्फ्लुएंस आपको कर पाए। नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास सन का कार्ड आया है, सन का चार्म आया है सॉरी। तो आपके जो पॉजिटिव आउटकम है वो इस तरीके का होगा कि आपकी ज़िंदगी में जो है एक जो शाइन है वो दोबारा से आ जाएगी। नेक्स्ट आ रहा है एक डॉल्फिन का कपल आया है, तो डॉल्फिन का कपल जो है एक प्लेफुल एनर्जी को दिखाता है, काफ़ी हद तक लक को, प्रॉस्पेरिटी को, health को, wealth को, सभी चीज़ जो है आप अट्रैक्ट करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एक राइनो आया है, तो राइनो डिटर्मिनेशन को दिखाता है काफ़ी हद तक, जो कि एट ऑफ पेंटिकल्स में भी थी कि आपके पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा डिटरमाइंड होंगे। तो यहाँ पर जो है मैं आपके लिए कुछ सॉन्ग या मूवी ले रही हूँ जिसकी वजह से जो है वो आपकी तरफ अपना love को एक्सप्रेस करेंगे। तो पहला आ रहा है हमारे पास मेरा दिल भी कितना पागल है साजन मूवी का। तो काफ़ी हद तक जो है उनके मन में इस तरीके की सिचुएशन या कह सकते हैं फीलिंग्स होंगी। नेक्स्ट आ रहा है nothing gonna change my love for you George Benson का। तो आप इस गाने की लिरिक्स को देख सकते हैं कि उनके मन में जो है आपके लिए किस तरीके का प्रेम भाव है। नेक्स्ट देख लेते हैं तेरा चेहरा सनम तेरी कसम से। तो काफ़ी हद तक जो है उनके मन में आपके लिए एक डीप इंटेंस love है। चलिए देखते हैं कुछ मूवी जिस तरीके से वो आपको पैम्पर करना चाहेंगे। तो पहला आ रहा है हमारे पास अ मोमेंट टू रिमेम्बर, ये एक कोरियन मूवी रही है, तो आप जाकर देख सकते हैं या फिर जो है आपको इस तरीके का love जो है वो करना चाहेंगे। नेक्स्ट आ रहा है द प्रिंसेस ब्राइड, और एक और लास्ट देख लेते हैं लाला लैंड। तो काफ़ी हद तक जो है आपके पर्सन के मन में इस तरीके की आपके लिए भावनाएं होंगी। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी रीडिंग। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.